लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें करें प्रेस करें कर दो कर दो. कर दो कर दो कर दो कर दो झाहाँ जो भुझाँ झाहाँ उजब टुझाँ झाहाँ झाहाँ झाल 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 पीटर झाल झाल यहां से जाओ देखिए आप लोगों को भी इस और पर हात नहीं उठाना चाहिए था खेर अब ले जाओ इन लोगों को हस्पिटल जाए आप लोगों फादर आप तो हमेशा पीटर का साथ देते हैं नहीं भानु प्रताब जी मैं तो हमेशा नयाय का साथ देता हूँ आये जी मेरी जी ममी ये कोई वक्त है कॉले से आने का ममी वो स्पेशल क्लास थी इसलिए देर हो गई जब देखो बहना बना लेती हो अरे अभी ये कॉले से आई है इसे किताबें विता भी रखना तो जा बैठी जा बाद में पूछ ले ना तुम्हें जो कुछ पूछना है तुम्हारा लाड़ प्यार बिगार देगा इसे आ गया तुम्हारा लाड़ ला पूछो इससे क्या गुल खिला के आया है क्या आवा बिटा अरे ये क्या बताएगा मैं बताता हूँ गाउन में छगड़ा करके आया है, इसके सिवा इसको आता क्या है? हां मैं छगड़ा करके आया है। और छगड़ा करूँगा, बार-बार छगड़ा करूँगा। अगर किसी पर भिभन्याय हुआ तो चांती हो मा अगर आज मैं सही वक्त पर नहीं पहुशता तो वो लोग उस बैचारी औरत को जान से मार देते हैं अरे तो तुने क्या आख्ये गाउं का ठेका लिये लिया है मैंने आख्ये गाउं का ठेका नहीं लिया है लेकिन इंसानियत का ठेका जरूर लिया है पीटर इंसानियत की बात करता है पहले इंसान बन इंसान ये क्या कर रहे हो बेटा अभी अभी बाहर से आया है पहले उसे कुछ खाने तो दो मेरी किसमत में खाना का है मारे किसमत अच्छे करम से बनती है बुरे करम से नहीं अच्छे करम कर जानती है जब मैं गाहूं से निकलता हूं तो गाहूं को लोग क्या कहते है आज आपके बेटे ने उसको मारा आज आपके बेटे ने उसके साथ जगला किया भया सुनो क्या करत यह तुम रोर्जोज मालावाने क्यों करते हूं तुम्हारे पीटर को इतनी आसानी से कुछ नहीं होने वाला पीटर समझने की कोशिश करो घर में बहन बढ़ी हो गई है उसका भी तो रिष्टा करना है देखो रूपा रिष्टे इंसानों के करने से नहीं होते रिष्टे तो उपर वाले की मर्जी से होते हैं किसमत से होते हैं शाद मेरी भेहन की भी किसमत में कोई अच्छा साही लड़का लिखाओ मेरी ओ मेरी क्या सोच रही हो तुम मन के समंदर में डूप के सूचती हो तो नजाने क्यों रमेश तरसा लगने लगता है क्यों? भरोसा नहीं है मुझे पर मुझे तो अपनी तक्दीर पर ही भरोसा नहीं है रमेश कहां तुम सेर्भानु प्रताप के बेटे और कहां में एक मामुली सी खरीब लड़की ओफो मेरी तुम फिर अमीरी गरीबी की बात करने लगी अरे मैं अगर किसी दौलत मन बाप की बेटी से शादी कर भी लूँ तो क्या होगा तोड़ी दौलत और मिल जाएगी और ये जो प्यार है ना ये प्यार किया नहीं जाता प्यार हो जाता है और जब प्यार हो जाता है ना तो दुनिया की कोई भी दिवार उसके सामने टिक नहीं पाती चाहे वो दौलत की हो या समाज की तुम्हारी इनी बातों ने मुझे पागल कर दिया रमेश अरे प्यार का दूसरा नाम तो पागल बनी है चाच नाम तुम नितनी हसी होती ना हम तुम में विदा होती अगर होती न देवाती तुम नितनी हसी होती ना हम तुम पे विदा होती अगर होती न देवाती तुम नितनी हसी होती ना हम तुम पे विदा होती तुम्हारे खोले बन में दी अदा है दिल सड़बाने की मताना है जी हमको देख हालत देवाने की तुम्हारे खोले बन में दी अदा है दिल सड़बाने की मताना है जी हमको देख हालत देवाने की गौका का तंधरने वाले काश सुम्हार पाओते अगर हाती नजीब हाती कबाना जीदी दिक्या आते तुम इतनी हाती होती तो हम तुम से उता होते जरा चोचो तो जाने मन ये मौसम और दनहाई का तुमी तो मतलब से मतलब नहीं दर है रत्माई का तुमी तो मतलब से मतलब नहीं दर है रत्माई का अजी तुम भी यही करते जो तुम मेरे जगा होते अकर होते ना देबाने तो बाला दे तिरे क्या होते अकर होते ना देबाने तो बाला दे तिरे क्या होते अकर उम्मित में हसी होते ना हम तुम बैर लिदा होते आए कर दो कर दो कर दो दोड निलना के द्यारू है पट्रूद् साप आज की समाने में पानी पीडल ने मिलता थूर्प कहां से मिलांगी हाँ व bekommt लेकिन तूरोन सांव कते त executives कि लुक अई हाफ हुश्च में। बजहें घंठा वजाने के बजाय के नंगा सफुने शेळीश है तुम्हें कुंसे नाम रोशन के नहीं जी गवर्मिंट की वर्दी पेन को दारू के अड़े पे घुम रही ना अबे मैं हावालदार हूँ कहा भी खुम सकता हूँ जाओ ये तीस मारखा को तुम्हें बता डालो के मैं कौन हूँ अबे चौप इसको बता डाल मेरी पावर क्या है पोली स्केशन ले जाकर 460 वाल्ड चिपका दूगा तुम्हेरे को चिपका हिंगा है जाए तुम्हारा जो को दूसरी चोगिप मेरी जाओं के दारु गय्ड़र आको डादागिरी करते हैं आए नहीं बताना क्यों नहीं बताने के भी दाम लगते अरे फुलीस वाले से दाम लेता है तुम्हें तुम्हें दुनिया का माल खाते हैं अगर्द मैं तुम्हारा थोडुना खालिया तो किसी को बोलना नहीं है किसी को बोलना नहीं है है और एक बॉस्टल देना जो रोदाना याना जी पचास के नोट लें को नहीं रहें गे टीस हम और वाकर कॉल दे दूगा आता ना उन्हें अरे पूरा घर खाली कर दो ले सब सामान फ़ेगू वार अरे वही हो जो रहा है यह हो रहा है यह वही हो रहा है जो होना चाहिए पेड्रो पासकल सामान सब भार पहिके रहे यह बुड़िया अपना सामान उठाँ निकल पड़ परना काचके रख दूंगा आपना बाप का घ अरे जान मेरी हाथ में देना है तो अपना हाथ देना इस जोपड़े से उठाकर महलों में बिठा दूँगा तो क्यों तेरे महलों पर निकल जाए यहां से परना टांगे तोड़ दूँगी कि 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 अब एस साले नालाई को पैसे मेरे से लेतो और हुकुम उसका बनते हो जाब वो उस दिल चमचो ठोटो यह से अगर दुबारा इस घर की तरफ आंक उठा कर देंगा तो मैं क्यों बहुत ख्याले ना अपनी जो रुका यह मकान खरीद के देना इसे तो तू क्या खरीदेगा सालाब भीक मंगा कहीं का हुआ झाल कर भास्टे, पिजादर नहीं करते करिया हैं। आर शायँजाद मैंने करें। नहीं, पीडर नहीं। पणे आप बुच किर चिहा हैं, आप बुच का करता नहीं? फादर, इन जैसे बैमानों ने गरीबों का जिनम बुष्ट ले कर दिया है खाबुष, हटो, हुआ क्या मैं बताती हूँ फादर, पिछले 20 सालों से मेरे पती इस जमीन की देख भाल कर रहे थे अब उनके सौरग्वास के बाद ये लोग चाहते हैं कि हम इस घर को इस जमीन को छोड़ दे तुम जाओ यहां से तू भी जा, चल देखिये, आप चिंता मत किजिए मैं भनुपरताब से बात करके आपको मुहाफसा दिलवादूँगा कितनी बार मैंने तुमसे कहा है कि मार पीट मत क्या करो, इन बातों से मुझे सक्त नफरत है लातो के भूत बातों से नहीं मानते थेट साब, मैंने कितनी बार रूपा को समझाए कि उस जगह को खाली कर दो लेकिन वो मेरी बात की परवाई नहीं करती है, आप जानते हो क्यूं? क्यूंकि उसे पीटर की शेय है और पीटर को फादर की शेय है तुम ठीक कहते हो, पीटर को हमारी शेय है, हम यह जानते हैं, लेकिन एक बात तुम भी कान खोल कर सुन लो पीटर दिल का बुरे आदमी नहीं है, वो जो कुछ भी करता है दूसरों के लिए करता है, अपने लिए कुछ भी नहीं करता है वो अच्छा होगा आपके लिए फादर, क्यूंकि आप उसको पसंद करते हैं, उसने हमारे काम में कितनी रुकावाट डाली है फादर, अगर आज के बाद पीटर ने हमारे काम में रुकावाट डाली की कोशिश की ना, तो मैं उसकी टांगे तोर दूगा Mr. Vikram छोड़िये फादर, ये तो खर दिमाग है, बेवकुफ है, इसकी बात मत सुनिये, आप जो चाहेंगे वही होगा, हाई बैठे, तू जाबे करम जा आए फादर बैठे प्लीज मैं चाहता हूँ, बानु परताब जी, कि आप कोई ऐसा रास्ता निकालें जिससे उस गरीब को सर चुपाने के रिए छत मिल जाए उसलन तो गलत है फादर, जमीन हमारी है, हम जमीन के मालिक हैं, अगर हमने किसी को रहने के लिए जगा दे दी, तो इसका मतलब ये तो नहीं कि जमीन चुटाने के लिए हमें दूसरी जमीन देनी पड़े अगर समुंदर में से बाल्टी पानी निकाल लिया जाए, तो समुंदर को कोई फरक नहीं पड़ता बानु परताब जी, आदे गाउं के मालिक हैं आप, दोसों गस जमीन देने से आपको क्या फरक पड़ता है, दुआई लगेंगे आपको उस गरीब की आपकी बात मैं कैसे टाल सकता हूं, आप जो चाहेंगे वही होगा, रुपा को मैं किसी और जगा दोसों कर जमीन दे दूँगा, थेंक यू, एक बात और फादर, जर आप, पीटर को समझा दीजेगा कि वो हमारे बिजनिस में दखर अंदाज न करे, ठीक है, सिर्फ जमीन जमीन से क्या होगा, फादर, सर छुपाने के लिए एक छोटा सा घर तो चाहिए, घर बना लेगी रुपा, करीब लोगों के पास खाने के लिए दो वक्त की रोटी तो होती नहीं है, वह घर कैसे बनाएगी, तो तुम चाहते हो के सेट खुद रुपा को घर बना के दे, हा रुपा के घर वालों ने बर्सों की मैनत से वह छोटा सा घर बनाया फादर, और सेट जी को उस जमीन से लाखों रुपे का फाइदा भी तो होने वाला है, वो सब ठीक है पीडर, लेकिन कुछ काईदे कानूं भी तो होते हैं, मैं कुछ नहीं जानता फादर, आप किसी भी तरह रुपा को चालीस पचास हजार रुपे दिलवा दिजिए, वरना रुपा को वहां से कोई भी नहीं हटा सकेगा, उस सेट से कह दीजिए कि अब वो जमीन को हमेशा के लिए भूल जाए जुम्म जुम्म आज दिन नहीं हुए, आज इनने फादर को समझा रहा है क्या करना क्या नहीं करना मैरे फादर से बिल्कुल साफ साफ कह दिया है, कि अगर सेट जी ने तुमें चालीस हजार रुपे और दोसो का जमीन नहीं दी तो तुम वो जगा खाले नहीं करोगी अगर सेट जी ने उस जगह पर बिना पैसे दिया हाट डाला तो मैं उसका नाम और निशान मिटा दूँगा पीटर, तो मेरे खादर किस किस से दुश्मनी मोल लेतर होगे सारी दुनिया से, सारे जमाने से दुश्मनी मोल लूँगा रुपा इस दुनिया ने मुझे दिया है, नफरत, सिर्फ नफरत, नफरत के सिवा और क्या दिया है रूपा, अगर मैरी और तुम मेरी जिन्दगी में नहीं होते, तो मैं इस दुनिया को छोड़ कर कपका चला गया होता रूपा के जमीन वाले केस में सेट भानू परताब जी, दोसों का जमीन मुफत में देने को तयार थे लेकिन तुमारे बेटे पीटर ने टांग अला दी, उन्हें माना नहीं, उन्हें क्या बोला मालूम क्या? एक प्याली चाई मिलींगी चाई? उन्हें नहीं बोला भाई, मैं बोल रहा हूं सो मेरे बेटे के रिए बुरा बोलकर चाई मांग रहे हो, अच्छा बोलते तो काफी भी पिला देती, चाई पीटर के भावा, मैं तो सिर्फ चाई मांगा, साथ में बिस्की भी मांगने वाला था मिलेगा, मिलेगा, वो भी मिलेगा, लेकिन पहले ये बोलो, पीटर क्या बोला? उन्हें बोला, खाली जमीन से काम नहीं चलींगा, 40,000 रुपिया भी चाहिए, इस बात पे पीटर का और फादर का जगड़ा और लफ़डा दोनों शुरू हो गया भाई, ऐयो क्या बोल रहा था ये लौट स्पिकर फिर से बोलना, महीं तो कुछ भी नहीं बोलना था भाई, तेरी यहां क्यों आय था तू, मैं तुम्हारे बावा को काफिन का आडर देने आया था, किसके लिए, मेरे बास्ते भाई, मालूम नहीं पीटर मेरा नंबर कभी आएंगा, म करे रहे माईकल, पीटा गुसे भी क्यों है, क्या बाद है? क्या बहुत है, यह पीटर ने मेरे को माईकल से साइकल बना को रख दिया, फादर ने पीटर को इतना सरपोचला को रखा है कि पीटर का दिमाखरा हो गया है, अब महीं उसका ऐसा कच्छुम्र बनाऊँगा, उन इस काम से? डैडी से हमारे शादी की बात करनी थी ना? तो बात की तुमने? हाँ. क्या कहा उनने? वो क्या है ना? हर बात करने से पहले ग्राउंड बनाना पड़ता है. और वो ग्राउंड बनाने में सारा वक निकल गया. डैडी को काम पर जाना था, वो ओफिस चले गए, शादी की बात ही नहीं हो पाई पस तुम सारी जिन्दगी ग्राउंड ही बनाते रहना तुम अपने भाहिया से जाकर क्यों नहीं कहती कि आकर मेरे डैडी से हमारी शादी की बात कर ले और वैसे भी लड़की वालों को ही लड़के वालों के घर जाना चाहिए बाप प्रे, पीटर से, उसे पता चलेगा तो मुझे गोली से उड़ा देगा क्यों, महबबत का दुश्मन है वो हर बाद मदाग में ले लेते हो, उसे दौलत मन लोगों से नफरत है तो कोई बात नहीं, मैं गरीब बन जाता हूँ फिर मदाग किया, तो और क्या करूँ वह रास्ता सोचू ना ऐसा करती हूँ, मैं फादर से बात करती हूँ पीटर उनकी बाद कभी नहीं डालता, फादर हमारी मदद जरूर करेंगी तो तुम सेट भानू पताब की बेटे रमेशने प्यार करती हूँ जी फादर, वो भी मुझसे भाग प्यार करता है और हम एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं नहीं, ये नहीं हो सकता क्यों, क्यों नहीं हो सकता फादर कहां तुम और कहां वो उसके पिताजी इस गाओं के सबसे रईस आदमी है और तुम्हारी पिताजी एक मामूली कारपेंटर जमीन आसमान का फरक है तुम दुनों के खांदान में मगर आपके यहां तो सब एक समान होता है फादर प्यार के दुनिया में भी सब बराबर होते हैं फादर अगर आप चाहेंगे तो हमारी शादी जरू हो जाएगी प्लीज हेल्प मी फादर प्लीज मेरे चाहने पर भी कुछ नहीं हो सकता सेट बानुप्रताब और तुम्हारे भाई की एक पल नहीं बनती वो इस रिष्टे को कभी मनजूर नहीं करेंगे इसलिए तुम्हें यह उमीद लेकर आपके पास आई हूँ फादर क्योंकि मैं जानती हूँ कि वो दोनों आपकी बात कभी नहीं टालेंगे प्लीज हेल्प मी फादर ठीक है मेरी लेकिन मेरी एक शर्त है जब तक मैं तुम्हारे भाई और हमेश की पिता जिससे बात नहीं कर लेता तुम दोनों एक दूसरे से नहीं मिलोगी ठीक है फादर जैसा आप चाहेंगे वैसा ही होगा गुट मेरी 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 तुम्हें हुआ क्या है मेरी जब भी मैं तुम्हारे पास आता हूं तुम मुझसे दूर चली जाती हो आखिर ये बेरुखी क्यों कुछ नहीं रमेश फादर ने मुझसे वचन लिया है कि जब तक वो मेरे भाई और तुम्हारे पिताजी से शादी की बात नहीं कर लेते मैं कि तुमसे ना मिलू नहीं मिलू कितनी आसानी से कह दिया कि नहीं मिलू फादर ने तो कभी प्यार नहीं किया ना इसलिए उन्हें प्यार का अंताजा नहीं आज के बाद ये कभी मत कहना कि तुम मुझसे नहीं मिलोगी वरना वरना क्या कर लोगे मैं अपनी जान दे झाल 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 दिल को बेबजा दड़क में की आदत हो जाती है दिल को बेबजा दड़क में की आदत हो जाती है दिल को बेबजा दड़क में की आदत हो जाती है तुक्र का नही जगया वानल तुक्र का नही आदत है मुहाभब उझा रख झाल की ए, झाल की ए मेरे दिल में है एक लगन मेरे दिल में है एक लगन हर पल तुझ से प्यार करूँ मेरे दिल में एक लगन है हर पल तुझ से प्यार करूँ अपनी खुशी का जानी जाना कैसे में इजिर हार करूँ मेरी आर्जू देखो तुझे देखो तुझे सुबोशा हाइस उम्र में नजरों से शरावत हो जाजी है दिल को बेर वजद घरकनी आपत हो जाजी है कोई करता नहीं नहीं बाबा नहीं कोई करता नहीं कोई करता नहीं है मुहांबत तो करता नहीं करता नहीं करता नहीं देखो तुझे अब सकते हैं मैंने तुझ में क्या देखा है, मैंने तुझ में क्या देखा है, लफजों में कहना मुश्किल है तुझ को पाकर क्यों लगता है, तुई ही मेरी मन्जिल है ये जिन्दरी खर्वी हो मैं तेरे ना तेरा रातों ये अकसर जाजने की अजत हो जाती है दिल को बेबजब घड़क में की अजत हो जाती है कोई करता नहीं, नहीं बाबा नहीं कोई करता नहीं है महाबत का महाबते हो जाती है, हो जाती है करता नहीं है वो, लड़की कौन थी? पेटे मैंने पूछा है कि वो लड़की कौन थी? उसका नाम मैरी है डाड मैरी? किसकी बेटी है? मैं नहीं जानता मैं जानता हूँ साब वो अपने गाउं का सबसे बड़ा बदमाश पीटर नहीं है ये मैरी उसी की बेहन है पीटर की बेहन? जी हाँ इसका मतलब तुम जानते हो वो कॉफिन बनाने वाले एंथनी की बेटी है हाँ डाड एंथनी की बेटी है पीटर की बेहन है लेकिन उनसे हमें क्या ले ना देना? मैरी बहुत अच्छी लड़की है आप उसे एक बार मिलकर तो देखिए मिलना क्या है साब के बिल में सपोले ही पैदा हुआ करते हैं नेवले नहीं बबुल के पेड़ पर काटे ही उगा करते हैं गुलाब नहीं लेकिन गुलाब तो काटों में ही खिलते हैं ना? मैं तुम से बहस नहीं करना चाहता हूँ मगर बाप होने के नाते मैं तुमसे इतना कहना चाहता हूँ कि तुम अभी नादान हो और नादानी में किये गए फैसलों से जिन्दगी भर पच्टाना पड़ता है इसलिए उस लड़की को भूल जाओ इसी में तुम्हारे भलाई है डैड मेरी बात तो सुने मैं कुछ नहीं सुना चाहता है रमेश डैड ब्लीज पादर अरे मेरी तुम क्या बात है पादर वो आपने शादी की बात मेरे घरवालों से की मेरी मेरी इन दुनों काम में कुछ ज़्यादा ही बीजी रहा लेकिन तुम फिकर मत करो मैं तुम्हारे शादी की बात बहुत जल तुम्हारे भाई से करूँगा पर फादर अगर हमारी शादी नहीं होई तो मैंने कह दिया ना मैं शादी की बात करूँगा याने जल्दी करूँगा अब तुम जाओ God bless you Thank you, father यहां क्यों आई थी? जी वो पादर को कॉलेज के फंक्शन के लिए इन्वाइट करने आई थी इन्वाइट करना था तो चर्च में जाती घर पर जाने की कह जरूद थी? पादर चर्च में नहीं थे इसलिए ठीक है आइंदा अगर कोई काम हो तो चर्च में मिलना घर पर जाने की कोई जरूद नहीं समझी? चलो जाओ रमेश तुमने सुबा से खाना भी नहीं खाया अभी तक सोई भी नहीं क्यों आपते आपको सता रहे हो? डैड, आप मुझे समझने की कोशिश कीजिए मैरी के बगएर अब मुझे कुछ भी अच्छा नहीं लगता मैं उसके बिना जिन्दा नहीं रह सकता आप मुझे मेरे हाल पर छोड़ दीजिए अगर रमेश के डैडी ने शादी से इंकार कर दिया तो नहीं, ऐसा नहीं हो सकता अपने प्यार पे मुझे पूरा भरोसा है मैरी क्या बात है बेटी सुबा से खाना भी नहीं खाया और अभी तक सोई भी नहीं कुछ नहीं मामी, बस नीन नहीं आ रही खाना खा ले और जल्दी से सो जा बहुत रात हो गई है, ले बेटी, ले आपका घर छोड़कर जा रहा हूं जहां तू पैदा हुआ है हाँ डैड, छोड़कर जा रहा हूं मैं इस घर को, क्योंकि मेरी खुशी अब यहां नहीं, मैरी के साथ है देखो बेटे हर मा बा अपने बच्चों के भलाई के बारे में सोचते हैं यह धन यह दौलत जो मैंने दिन रात एक करके कमाए हैं सब तुमारे लिए बेटे पापा आपकी यह धन दौलत तराजों के एक पलड़े में रख दो और दूसरे पलड़े में मेरा प्यार मेरे प्यार का वजन जरूर आपकी दौलत से बारी होगा मैं आपसे विंति करता हूं पापा मुझे मेरा प्यार दे दीजिए मैं समझूगा मेरे पापा ने दुनिया की सारी दौलत परी जोली में डाल दी बेटे अगर यह तेरी सित है तो मैं हार के हम तू चित किया बेटे पापा आप हाँ बेटे थैंक्यू पापा मैं अभी जाकर मेरे को बताता हूं अरे हाँ बेटे सुनो बेटे मैं चाहता हूं कि शादी होने से पहले तुम आपते पाउँ पर खड़े हो जाओ क्यों ना तुम कुछ दिनों के लिए बैंकोक चले जाओ और वहां आमारी फैक्टर की देखबाल करो बैंकोक पापा हां पिटे बल्कि कल ही बहुत बड़ा टेंडर खुलने वाला है मेरी जगा तुम जाकर उस टेंडर को भरोगे ठीक है पापा आप जैसा कहेंगे वैसा ही होगा शाबश तुम तुम यहां क्यों आए मुझे तुम से कुछ जुरूरी बाते करनी है तुम यहांसे चले जाओ मैं नहीं जाओंगा लीज रमेश लीज रमेश जाओ यहां से यह क्या जाओ जाओ की रट लगा रखिये मैं जो कहना चाह रहा हूँ उसे सुनो टैडी ने शादी के लिए हां कर दिये सेच मैं नहीं कहता था टैडी मेरी कोई भी बात नहीं ठुक रहेंगे थैंक गॉड एक प्रॉब्लम है मेरी मुझे दस-पंदरा दिन के लिए बैंकॉक जाना पड़ेगा टैडी के कुछ ओफिस का काम है ओ नो ओ येस और दस-पंदरा दिन ही की तो बात है मैं वहाँ जाता ही तो मैं फोन करूँगा फोन मेरा मतलब है खत लिखूँगा ठीक है टेक है टेकिर आफिसाफ बाय गरुप वाई फासट पादर य ये फादर फादर करके भी क्या मांग रहा मैं एक रुपीय नहीं दूगा मैं आप से रुपीय का मांग रहा हूँ फादर मैं तो guidelines तो इसमर्य नहीं हूँ सो रुपीय आउँ मैं तुझे एक पैसा नीदूगा नाई, चुवा allows अगर आपके accepts लोंगा कैसे लंगा आज पुछले हफ्ते थने अंकल मर गया था आज कौंसा अंकल मर गया अच्छाज ओर अगले tallestге मरेंगी वह वह मैं सोच बताता हूँ तो बेंबो मईचेल, तुम ब्रैंदी पीने के लिए अपने अंकल को क्यों मारते रहते हो? फादर, God promise, Father, मैं ब्रैंदी नहीं पीता. तो पर क्या बीते हम? मैं तो फ्राज का बीता हूँ. मैं तुम्हें शराप पीने के लिए अपनी थंडी नहीं दूंगा. ओ फादर नहीं दूगा नहीं दूगा गुड मॉनिंग फादर गुड मॉनिंग ये लीजे रूपा बंजरन के 40,000 रुपे गिन लीजे गिनने की ज़रूरत नहीं है मुझे तुम पर पूरा बरुसा है इन रुप्यों से उस लड़की को सर चुपाने के लिए छोटा सा घर हो जाएगा वो सब ठीक है फादर लेकिन अभी पीटर को समझा देना कोई लफडाने करे बना ठीक नहीं होगा तुम लोग हम दिल जल कर क्यों नहीं रहते हैं ठीक है जलता हुए पता नहीं कब सुतरेगा पादर आप तो बल्ला के रूपया आगा है आपके पास में मेरे को सो रूपी है दो न ये पैसे मेरे नहीं है रूपा के हैं जिस पर किसी घाग नहीं है समझे ये रूपय तो मेरी खिस्मत में आए रूपा की खिस्मत में नहीं पीटर चल आज सेहर चलते हैं वह तुझे डाबे में खाना खिलाओंगी क्या हैं और वह मयला रहे में कि तो सिदा आसमान से जमीन पटपची ए नाए वह है जींसे आप्स आप्स स्मझम आई व sinon तू नहीं समय सकती ए पीटर, पीटर रुखना, ए पीटर मेला दिखा देना, एक बार बोलाना नाई, पीछे ही पड़ गई है, ठीक है जाना, मैं भी तेरा पीछा नहीं छोड़ूंगी, आभी दिखाती हो रूप बाक्या चीज है, करो करता है, पीटर, ग्लाई बाक्याना, इस बार, चाउना नहीं हीतिए, आष जए भीटर रूभूंगी, अ JEFFLAV ँएust। दिल्ली दिखाया न जैपुर दिखाया बंगाली संदे से क्यों न खिलाया यहाँ जाएंगे वहाँ जाएंगे कोई वादा अभी तक न तुने ने भाया पागल बनाया मुझे पागल बनाया मुझे को मेला तो दिखला दे वे अनारे बलमा वे मुझको मेला तो दिखला दे वे पनारी बलमा तोटी चपल तो सिलवा दे वे पनारी बलमा वे मुझको मेला तो दिखला दे वे पनारी बलमा तोटी चपल तो सिलवा दे वे पनारी बलमा पास पड़ोसी रोज हमारे पिक्चर देखन जावे इंकरवल में गरम समोसे रबडी संग संग खावे पास पड़ोसी रोज हमारे पिक्चर देखन जावे इंकरवल में गरम समोसे रबडी संग संग खावे इंतरवल पे गरव समों से रबड़े संग संग खावे मुझको चटनी तो चटवा दे वे अनारे बल्मा मुझको मेला तो दिखला दे वे अनारे बल्मा नया नवेला बाग मेरा मत नजर लगा बे पीर मीवू से ब अनार पते है और पके अंजीर नया नवेला बाग मेरा मत नजर लगा बे पीर मीवू से ब अनार पके है और पके अंजीर मीवू से ब अनार पके है मीवू से ब अनार पके है और पके अंजीर ने खुद को चौकिदार बनाले दे आनाड़े बलमा ने खुछ को मेला दिखला दे दे खनाड़े बलमा हनारी बल्मा, हनारी बल्मा, डूटी चप्पल का, डूटी चप्पल का सिलवा दे वे हनारी बल्मा अपना ठक्पा तो लगा दे वे हनारी बल्मा, अमच को गोदी में बिठा ले वे हनारी बल्मा, अमच को चत्नी नो चट्वा दे वे हनारी बल्मा अनाडी बल्मा, अनाडी बल्मा, अनाडी बल्मा, अनाडी बल्मा अरे वाह, मैदान तो साफ है चलो, बैटिंग करे ए ए ए, क्या बात है, दरौजा की बंद कर रहा है मेरी ज़ान इसलिए बंद कर रहा हूँ कि मेरे मन का दर्वाजा खोल सकू मेरी गुलाबो मुगले आजम के सलिम की तरह मेरी हालत हो गई है सुकर काटा हो गया हूँ मैं अनारकली, मत तडपा अपने सलीम को, मत तडपा, अनारकली, मत तडपा मेरे दिल की प्राइस बुजा दे, इस प्राइस बुजा दे आडे, प्या करते हूँ, मुझे गुद्कुदी होती है जाओ, जाओ, आखबर, आखबर बात सो यहा किसी आगया आरे जा कहीं चुप जा जा जाओ जाओ दरौदा खुलना है माइकल क्या करता है दरौदा भी बंद कर रहा है मेरे मुखदर का फैसला सुना दे मरने से पहले मेरा घर बसा दे देख तेरा यह हैध्रबादी जुलियक तेरे पास आया तुमेरा रोम्यो बंजा क्या, क्या में सेक्स बदल दे उन दोनों का हा, अरे भुड़ाओ अपने उमर का तो ख्याल कर कहा तू और कहा मैं हुआ है साण पका क्या बड़ा क्या छोटा भई अ को उमर की क्या प्राइब्लम है तो आखिर साफ होता ना मैं थोड़े दिन तुम्हारे साथ रह जाऊंगा ना तो मैं भी जवान हो जाऊंगा ना यह दोनों हाथ तुम्हारे मेरे हाथ में हैं, फिर यह ककलक हाथ किसका है भाई? हेलीन का! My dear Mary, तुम वहाँ, मैं यहाँ, तुमसे कोसो दूर, हर पल तुमसे मिलने को दिल तडपता रहता है, यहाँ सब कुछ है, धन, दौलत, एशो आराम, लेकिन, लेकिन तुम नहीं हो न मेरी, इसलिए कुछ भी अच्छा नहीं लगता, तुम्हारे बिना मैं बहुत बेचैन हूँ, तैड़ी से बात करके जल्दी ही लोटाऊंगा, तुम्हारा रमेश तुम्हारे विना मैं बहुत बेचैन हूँ, डेरी से बात करके जल्दी हे लॉट आऊँगा, तुम्हारा हम मैरी किचिट्टी दियर रमेश, तुम्हारा पत्र मिला, लेकिन गौड को कुछ और ही मन्जूर है मेरा भाई विल्यम नाम के लड़के के साथ मेरी शादी कर रहा है, मेरे माता पिता भी यही चाहते हैं, मैं मजबूर हूं रुमेश, जब तक तुम्हे मेरा लेटर मिलेगा, तब तक मेरी शादी हो चुकी होगी मैरी वेट्स विल्यम अच्छा होगा कि हम दोनों अब कभी ना मिले, तो मुझे हमेशा, हमेशा के लिए भूल जाना जारे प्यार छूटा से दुनिया को दिखाने आजा तू किसी औरत मिलने के बहाने आजा तू किसी औरत मिलने के बहाने आजा त्यार छूटा से दुनिया को दिखाने आजा तू किसी औरत मिलने के बहाने आजा तू किसी औरत मिलने के बहाने आजा आजा, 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 आजा किसी औरत मिलने के बहाने आजा किसी औरत मिलने आजा प्ढ़ने का रखो दुना किसी औरत मिलने के बहाने आजा चाझ क अशाए करसा प्पा Sü Iraq तू तो कहता था कि मैं जान भी दे दूँगा तुछे केहने के जहां दिल का तमाशा देके एक पल तेनी आजा पे जमाना देखे इश्क क्या है इश्क क्या है जमाने को बताने आजा तू किसी और से मिलने के बहाँ बहाने ही आजा तू किसी और से मिलने के बहाने ही आजा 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 ईच्छ झाल धफ ट ज करें तू का तू का तू आजा तू क्या वार I बहाल बहाला आजा आश की खेल है आसू की पिये जाने का जिंदगी नाम है मरमर की पिये जाने का आश की खेल है आसू की पिये जाने का जिंदगी नाम है मरमर की पिये जाने का खाब आखों को तिरे अब ना दिखाएंगे कभी फिर ना ना तुझे हम फिर ना बुलाएंगे कभी याद की आखरे याद की आखरे शंबा भिर गुजाने आजा तुझे आरस मिलने के बहानि ये आजा अब यार छोटा सहे दुनिया को दिखाने आजा प्यार जोता से ही दिमिया को दिखाने आजा तू किसी औरत मिलने के बहाने आजा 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 हुआ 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 है हुआ है कि फॉसा मर जाने दे सहको है मैं कैरे नहीं करें चाहते मैं यहाँ और क्योंकि है बच्चे की माज़ upset किसके मेरी रमेश के सलमा रमेश के लेकिन मेरी तुम अपने साथ एक ननी जान का खून करने जा रही थी मैं क्या करो सलमा मैं दुनिया को क्या जवाब दू मेरी इस दुनिया का जवाब आत्मत्य नहीं बल्के तुम्हे दुनिया का सामना करना होगा मैरी सामना करना होगा मेरी फादर के पास जाओ सब ठीक हो जाएगा मेरे यकीन करो सब ठीक हो जाएगा मेरी सब ठीक हो जाएगा ठीक है सलमा फादर फादर अरे क्या बाद मेरी फादर तुम इस तरह रोके रही हो फादर उससे बात बड़ी भूलो के यह फादर मैं आपकी बात ले रख सकी फादर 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 एक दिन अचानक रमेश से मेरी मुलाकात हो गए और मैंने खुद अपनी जिंदगी बरबात कर ली फादर ओ माइगाड यह बात मैंने लोगों से चुपा रखी है फादर वो बात अब ज्यादा दिन चुपने सकते इस दिन मेरे माबाप को पता चलेगा कि मैं माबनने वाली हो वो जीते जी मर जाएंगे फादर सब अनत हो जाएगा सब यह सब यह सब तुम्ही पहले सोचना चाहिए था आप ठीक कहते हैं फादर उससे बहुत बड़ी भूलो गई फादर मेरे माबाप की सथ बचाने के लिए अब मेरे पास एकी रास्ता है और वो है मेरी मौत मौत? नहीं मेरी नहीं आत्मा तैग बुजदिली है एक बहुत बड़ा पाप है और फिर तुम अपने साथ उस बच्चे को भी मारना चारी हो जिसका कुई दोश नहीं है तो क्या करूँ फादर कितने दिन तक पेट में इस बच्चे को चुपाके रखूंगी मैं और फिर आप तो मेरे भाई को अच्छी तरह से जानते हैं ठीक है मैं आज ही तुमारे भाई और भानु पताव जी से मिलकर जल से जल तुम दोनों की शादी कराने कोशिश करता हूँ है पी यह क्या बगवास कर रही हो तुम मैंने अपनी आखों से देखा और अपनी काना से सुना है मेरी फादर से कह रही थी कि वह उनके बच्चे की मा बनने वाली है नहीं, ऐसा नहीं हो सकता मारे क्या बात है बिटी, उल्टी आ रही है कुछ नहीं, मम्य जबा, तब यह ठीक नहीं चल, डॉक्टर के पासुचा चलते चल नहीं मम्य, उसके हकोई जरूरत नहीं, मैं ठीकूँ जरूरत नहीं, मतलब बैटि, चल अंदर चल, अंदर क्या बात ही बैटि, तुमको चुपा रही हो चुप क्यों हो, बोलती क्यों नहीं साब साब क्या बात है मुझे माफ कर दो ममी पादानी में मुझसे बहुत बड़ी गल्सी हो गई ओ, जीजुस क्या बात है, कौन मर के जो इस तरह रो रही हुना हमारे खांदान की इज़त खतम हो भी हम इसकी चाहदी करना चाहते थे, बगर यह चाहदी से पहले ही यह सच है पहले ही बेटे की कर्टू तुन से सर चुका हुआ था रहिस्ते का सर तूने पूरी कर दी कौन है वो लड़का, बता दे बिटी देख बिटे तू हमको बता दे कौन है वो लड़का ने तो अपना चीना मुश्किल हो जाएगा बिटे बता ना, बोल ना मैं बताता हूँ मैं जानता हूँ कौन है वो कमीणा या चाहरा अनु बधा बटे बटे दे बटे पिड़र! नाई! पिड़र! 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 क्या वा रुपा? पिड़र! रुपा क्या वा? बोलो ना क्या हुआ! पिड़र! मैरी ना हात माद्य कर ली! मैरी फादर से कह रहे थी कि वो उनके बच्चे की मा बनने वाली है! मा बनने वाली है! पिड़र! पिड़र! ये टमाटे के तरह लाला लोगो का जा रही! मैं उस फादर पनांडेस को जिन्दा नहीं चुड़ूँगा! अच जाओ! अरे! उन्हे फादर का खून करने को जा रहा है! पनांडेस! तू फादर नहीं है! अरे पिड़र! क्या बात है? तूने मेरी भेहन को दोका दिया है! मैं तुझे जिन्दा नहीं चुड़ूँगा फनांडेस! पिड़र! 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 अज चर्च का बेल ऐसे कैसे बज़रा है? लगते है कोई खत्रा है मैं तुझे जिन्दा नहीं चुरूँगा फ्लेंदेस ! घरबर! मैं तुझे ₹्य megaw Q Cape video. तुझे ₹ंपम तुझे ₹ंपम थे में करां? मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा फरनांडेश मैं तुझे नहीं छोड़ूंगा अयो ऐओ, फादर फादर किता खून नहीं खुझे नहीं आप से पादर हाओ मेरे साथ वास्पिटल लेका जाता हु छोड़ू मुझे जोड़ो मुझे! रहे, वो कोई फादर नहीं है! वो एक धोके बाएज है धोके बाएज! Fonandas, तू फादर नहीं है! Fonandas, मैं तुझे जिन्दार नहीं छोड़ूगा! दुनिया की कोई भी जल मुझे बनने रह सकती है! जब तक तूझे जिन्दा है! आपको तो बहुत चूट लगी है फादर अरे भाने प्रताब जी आप जानते हैं यह नादान लड़का मुझवर क्या अलजाम लगा रहा है जाने दीजे फादर यह तो बहुत ही खर दिमाग और बत्तमीज लड़का है आए मैं आपको हस्पिटल ले चलता हूँ आए आपको बहुत है आए आपको बहुत है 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 आपको बहु ल doing in the name of the father the son the Holy Spirit may the soul of Mary rest in peace शोड़ी कर दो दो है! भीजया को लूबाजाए! और भीजया कर दो ही लίергा है! भीज़ी चैसे थो है। भीजया कर दो है। कर दो तुम जाओ वह क्या है कि फादर मेरी के मावाप ने बहुत जिद की कि पोस्टमाटम ना किया जाए इसलिए नहीं किया आप मेरी बात को समझ नहीं रहे अगर दफनाने से पहले पोस्टमाटम करवा लिया होता तो सचाही सामने आ जाती सचाही तो सामने आ जाती मगर एक कुवारी लड़की ने प्रेग्नन होने की वज़ा से आत्माहत्ता की उसके मावाप की इज़त मिठी में मिल जाती साथ में हमारी भी इसलिए हम सब ने पोस्टमाटम करने से मना किय आपने ठिक नहीं किया उस वक्त आप भी नहीं थे वहाँ हम सब दो मिलकर जो कुछ ठिक समझावा ही किया आप आप तंग खायल रखियागा फादर चलता हूं मैं रस आत्मी मारे गए बारा बलतकार हुए अब कोने काली पुकट है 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 एक है हेलो स्पी ऑफिस यह सर सब्सक्राश सब्सक्राश आप SP साब से बात कर सकता हूँ SP साब कुछ काम के लिए बाहर गए हुए SP साब कर सकता हुए What the hell is going on?! Go and kill the bastard! Kill it! He's out with the Martell! He's out! Ah! I will not allow you to spoil my country Let's go! Good morning Good morning God bless you This is not a bad thing तो भी पुलिस को पोस्टमाटम करना चाहिए लेकिन पुलिस ने ऐसा नहीं किया इसलिए मैं चाता हूँ मेरे भाई कि तुम आकर उस लड़की का पोस्टमाटम करवाओ आप जैसे चाहते हैं वैसा ही होगा भाई साब मैं कली उस लड़की की लाश को निकलवाकर पोस्टमाटम करवात हूँगा अच्छा मैं चलता हूँ चलिए भाई साब घर चलकर खाना खा लिजे न नहीं इस बार रहने दो बहुत देर हो जाएगी अगली बार जब भी आऊंगा घर चलूँगा अच्छा मेरी फादर से कह रहे थी, कि वो उनके बच्चे की मा वानने वाली है सर, आप इस शहर के चेर मैन, मिस्टर भानु परताब जी, आप इस प्यारून कुमार से हाँ, आप के स्षकल बिलकूल फादर फनांडिस से मिलती है यहा, हो मेरे जुडो हो भाई है अच्छा, आच्छा, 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 छाज, आच्छा, अँनुकार वादू के गाउं में किसी को मिलने कहीं पादर के आने तक इंतजार करें क्या? नो डॉक्टर, प्रसीड, आईए इंस्पेक्टर, खोदो इसे, कम आउन करें आजय लगय लंग सक्की भरॉइए नजज लड़ा जाए जाए। मैं उसे नहीं छोड़ूँगा, जिसने आपकी यह आलत बनाई है, मैं कसम खाता हूँ तुमने यह कैसे सोच लिया, कि मेरी नयात मत्या की सर, जिस तरह से मेरी के लाश पेड़ से लटकी हुई थी, उसे देखकर कोई भी आई सोचता कि मेरी ने आत्म हत्या की जी हाँ, मैं जानता हूँ सर, मगर मेरी के माबाप ने मुझसे प्रार्थना की, कि हमारी बेटी की लाश की चेरफार मत कीजिए, हमने बड़े नाजों से पाला है से, इसलिए मैं मजबूर हो गया था, नहीं नहीं, मुझे ऐसा लगता है, तुम किसी और बात से मजबूर हो से, ऐसा मत कहिए सर, ड्यूटी मिल आपर वही बरतने के लिए, मैं तुम्हे सस्पेंड करता हूँ, सर वो, यू में गो, एस्प्री साब, ये देखो, यहाँ जीजिस के सामने ख़ड़े हो को, फादर सब के लिए प्रे करते थे, आप साब, साब, यहाँ बैट को फादर लिखने पूढ़ने का काम करते थे, और साब, ये सोफे पर बैट को उन्हों सुभा सुभा चाई पीते थे, और अख़बार पढ़ते थे, दुनिया भर की ख़बर उन्हों निकाल दे थे, उनको क्या मालूम था, कि एक दिर उनकी ख़बर यही से निकलेगी, क्या बकवास कर रहे हैं तुम, मैं बकवास दे कर रहा हूं साब, उन्हों पढ़ रहे थे आखबार, वो पिटर आको उनको मारा डंडा, सिधी तरह से बता देना कैसे मारा, वरना छे मैना कड़क और आट आना फत्ता लगा दूगा, क्या समझे, बताता हूं साब, आप जरा बैटो, मेरे हाथ में डंडा दो, आपको बताता हूं, आई से, अरे बंद करो ये साब, क्या तमशा लगा है, चलो आगे बताओ, ये मैना अंदर कर दूगा, साब, ये पिछे का वहला अंडा है साब, फादर रात का खाना खाको, या टेल्टे ते खाना हदम करने के लिए, सखाराम, ये सार, यहां की हर चीज ऐसी रहने दू, ये सार, बाहर का दर्वादा बंद करके सील कर दू, ये अंदर करूँ, हलो, स्पी साब, ठीक है ना मेरा ये गेस्ट हाउस, ठीक है, बहुत बढ़ी है, very good, और किसी चीज की जरूत हो तो मुझसे कहिए, जी हां, मुझे पीटर चाहिए, मा, पीटर? मा! पीटर कहा हो तुम? मैं यहां हूँ, मा. पीटर, ये क्या हालत बना रखी तुने अपनी? पुलिस मेरे पीछे है, मा. पीटे, कितने दिन हो गए तुझे देखे हुए? पुलिस! आये साब, आये! आप पीटर के पिता हैं? जी हाँ. ये कौन है? उसका मदार साब. लेकिन ये कौफिन बॉस पर क्यों बैठ हुई है? जिस मा के बेटे को पुलिस पकड़के ले गई हो, वो कौफिन पर नहीं बैठेगी तो क्या सोफ़े पर बैठेगी? I see. मिस्टर एंथनी, क्या पीटर के किसी के साथ को दुश्मनी? अरे दुश्मनी किस से नहीं है साब, इसी की वज़े से तो उसने फादर को मारा. लेकिन आप ये कैसे कह सकते हैं? अरे मैं नहीं, आका कहां बोलता है? जब पीटर ने फादर को चरी से मारा और पुलिस उसको पकड़के ले जारी थी, तो वो चिल्ला नहीं रहता? कि फादर को जान से मार देगा, जान से मार देगा? कैसे बाप हैं आप? आप खामोश रहिए. मिस्र एंथनी, एक बात बताईए. मेरी की कॉफिन में, मेरी की लाश की जगा, फादर की लाश के से आदी? साब, अपने को नहीं मालूम है? नहीं मेरा पुछने का मतलब यह है कि क्या पीटर ऐसा कर सकता है? अरे साब, वो तो कुछ भी कर सकता है. लेकर साब, एक रिक्वेस्ट है. फादर की खूने को छोड़िया कर नहीं, चाहे वो कोई भी हो. फादर बहुत अच्छा आदमी था साब, बहुत अच्छा आदमी. देखिए, आपको पीटर की कोई भी इंफॉमेशन हो, हमें फॉरन इतला कर देजी. जी साब. अच्छा मा, मैं जलता हूँ. बेटे, कितने दिनों से भूका होगा तू? चल, कुछ खाले चल, आ. ये, तू, मेरे हांसे था. तू चल मेरे साथ पोली स्टेशन. नहीं मैंने, मैंने फादर का खून नहीं किया. तू चल, तेरे कुछ हो कुछ बोलना उदर बोलना चलके. मैंने वादल का खून नहीं किया आप मेरा यकिन कीजिये मुझे समझ दे की कोशिश कीजिये मैं आपका बेटा हूं मैं आपसे जूटते ही बोलूगा मैंने किसी का खून नहीं किया तू चल ना यह रूपा फादा फरनेंडेज मडर केस के बारे में जो कुछ जानती हो साफ साफ बताओ मैं कुछ नहीं जानती साब देखो अगर तुम नहीं बताओगी तो हम यहीं समझेंगे कि तुम भी मर्डर में शामिल हो यह क्या कह रहा है साब उनके लिए तो ऐसा सोचना भी पाप है तो इसका मतलब यह हुआ कि तुम फादर फन्नेंडिस को जानती हो उनको कौन नहीं जानता साब इंसान तो क्या यहां के पेड़ पतों से भी पूछेंगे न तो वो भी बोल उठेंगी कि आ फादर को जानती है वो बड़े अच्छे इंसान थे साब मगर मगर क्या मगर कभी-कभी अच्छे इंसान से भी गलती हो जाती है साब साफ साफ कहो तुम कहना क्या चाती हो वो हुआ यहो कि मैं अपना पैसा लेने फादर के घर गए मामाने देखा कि मेरी फादर के साथ बात कर रही है उनकी बात सुनकर तो मेरा कलेजा ही बैठ गया फिर कह रही थी कि वो मा बनने वाली है मगर बच्चा किसी और कभी हो सकता था हो सकता था पर जिस सरह से वो एक दुसरे से बात कर रहे थे उससे तो यही लग रहा था कि फादर और मैरी फादर और मैरी Sit up इदर आओ तुम्हारा पीटर के तथ क्या संबंद है हम दोनों एक दुसरे को चाहते है मतलब शादी करने वाले हैं वह तो इसका मतलब यह हुआ कि पीटर ने फादर को मारने से पहले तुम्हे बताया होगा ever आप यह गौलमार बात not कीजी पीटर फादर को क्यों मारेगा इसलिए कि तुमने पीटर को फादर और मैरी के बारे में बताया होगा और पीटर ने गुसे में आकर फादर का खुन कर दिया तब ये बात जरूर है कि पीटर को बहुत गुसा आता है मगर मेरा दिल कहता है कि उसने फादर का खुन नहीं किया पीटर कहा है यही तो मैं आपसे पुछ रहे हूँ कि पीटर कहा है एक बार मुझे उसे मिलवा दीजिए, तो मैं उसे समझाऊंगी, कि इस तरब पॉलीस से भागते भिरोगे, तो पॉलीस तो यही समझेगी, कि तुमने ही फादर का कुन किया है ठीक है, तुम जा सकती हो अच्छा तुम जा कर रुपा पर नज़र रखो, पीटर उससे मिले धरूर आएगा यह सर, पुझे बाद में दीख लूँगा तुम फादर फननेरी इसके आख क्या करते थे मई साब मैं उनकी घुलामी करता था साब क्या मतलब साब वो क्या है, मैं सुबा उनको नाश्टा दे को उठाता था रात को उनको खाना खिला को उनको सुलाता था अखा, दिन में उनकी खिद्वत करता साब और यह चर्च का घंटा भी मैच बजाता था कब से कर तो यह काम? 55 से करता हूं साब, मैं तो खानानी घंटा बजाओं फादर से कोई लड़की मिलने आती थी? बहुत सारी लड़कीय मिलने को आती थी साब लंबी, नाटी, गोरी, दुबली कुछ लोग तो कनफेशन के लिए आते थे कुछ लोग प्रेयर के लिए मेरी नाम की कोई लड़की आती थी? मेरी साब, जितनी भी आती थी उसमें आधी तो मेरी थी क्या? मेरा मतलब है उनका नाम मेरी था साब मेरा मतलब है उसमेरी से जिसने खुद कुछी कर ली आयो, वो बेबी साब, वो तो दिन में भी आती थी और रात में भी आती थी ठीके ठीके, जा यह से आदब, आदब यह क्या, S.P. साब? एक चटान जैसे पुलिस आफसर के आँखो में आसू शरील पर जब चोट लगती है तो गाव भर जाता है मगर जब दिल पर चोट लगती है तो गाव नहीं भरता मैं आपके दर्द को आच्छी तरह समझता हूँ अगर होनी को कौन ठान सकता है कोई मेरे देवता जैसे भाई पर कीचड उच्छा ले यह मुझसे बरदाश नहीं होता क्या कुछ नहीं था हमारे घर में धन, दौलत, इजजत, शौरत, सब कुछ था एक से एक अच्छी लड़की का रिष्टा था मेरे भाई के लिए मैं अपने भाई के हत्यारों को ढूंड निकालूँगा उनका वह शक करूँगा कि वह जिंदगी पर याद रखेंगे आप बिल्कुल ठीक कहते हैं ऐसे हत्यारे को हूँ उसके केकी सजा जरूर मिले चाहिए और मैं इस बात पर यकीन करता हूँ कि उसको सजा मिलेगी चलिए खाना खालेजे सकराम बोल रहा था कि आप ते सुबह से कुछ निकाया आईए पादाम नो ला तैंकते संदुक में माइकल वो फादर को मैंने 40,000 रुपय रूपा के लिए दिये थे कि वो रुपय रूपा को मिले नहीं यहां तो तुम्हें जाको फादर से पूचो जी यह माइकल जादा शान पट्टी नहीं वरना मैं है ना समझ गया मैं मैं तुम्हारे मैं कु समझ गया भई यह सेंड़ो भई तुम्हें चलो आगे मैं तुम्हारे पिछे आतों चलो दर्वाजे खोलो अयो आगे के दर्वाजे को सील है और पुलिस का पेरा है अगर मैं खोलूँगा पुलिस को मालूम पनेगा तो वो लागा मेरी डांगे तोड़ देंगे अरे भईया आगे के दर्वाजे पे सील है ना हाओ तुम्हें काम करो पिछे का दर्वाजा खोलो बागी की जिम्मदारी मेरी है साब पिच्चे का ठीक है लेकिन पिच्चे का खोलने के लिए थोड़ा लगता ना अब तो खोलोगे खोलूँगा कैसा दर्वाजा तोड़ गोते ताम हाथ में आव मेरे साब आव साब मेरे पिच्चे है ये अलमरी अलू जी आवाज दो को करो जाबी का है जरा जोर से बोलो जी अब मैं चाबी का है मेरे को मालूम है कि वादर चाबी का रखते थे ये तक्ये के नीचे चाबी है चल बता ये तक्ये अईउ चाबी का है जी आई कल चाबी का है अरे मैं भी तो यही पूछ रहा हूँ के चाबी का है यहाँ है चाबी यज श्राजले वूच समय हए प्ष। सरजी वूच। सरजी, स 김남 कौन है, विकरम? if living, też Wayne. मैंने आपी फादर का बूथengo देगा sagt ची आगल हो गया, थतुисл। बापी इंसक्व बूध बन सकता है लेकिन देवता जैसे फादर भूत नहीं बन सकते सेड़ जी कसम से, मैंने हाथ में चाबी देखे इसेड़ जी फादर के भूत के अरे तुने सब्दे में देखा होगा, जा जा कर सो जा सेड़ जी, अब जाओ इधर, यहाँ जाओ अपने कमरे में जा कर सो जाओ किस ने खोला, साब अगर मैं किसी को देखता था तो आपके सामने पकड़ को लाता था ना बगास बंद करो, तुम्हारे अलावा यहाँ और कोल आ सकता है आ सकता है साब, पादर फर्नांडेस क्या, साब मैं उनका भूत यहाँ देखको हूँ यहाँ नहीं मेरा मतलब है मैं चर्च में देखको हूँ उनका पूरे घर की तलाश लो तुम दुनों दो जाओ, तुम इदर यह सर और तुम आओ मेरे साथ अगर कुछ हाथ लग गया तो छे मैना कड़क और आट अना फत्ता नहीं लगाया तो मेरा नाम सकाराम धोंडू धांडेकर नहीं अरे तो मैं हूँ, मैं क्या भुध्यल से लगता हूँ इस कवाट के चावी कहा है ओ चावी मेरे पास नहीं भूत के पास है नहीं वो तक्की के नीचे नहीं वी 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 तुम जासकते हू जाओ जासकते हूँ जार वहा तो कुछ भी नहीं मिला सर यह क्या है ऐसा कैलेंडर कहीं देखा है पर याद नहीं आरा कहां देखा है कहां देखा है येस, आइगाट इट फादर की अलमारी में मिले हुए रुपे इसी कागज में लिप्टे हुए थे इसका मतलब है कि यहां का वहां से कोई संबंद जरूर है सेट जी, मेरे को भूच से बचा लो, सेट जी ने तो मैं खाम खा का मर जाओंगा माइकल, खाम खा तुम लोगों को वहम हो गया है भूत उत कुछ नहीं होता है सेट जी मैं मेरे अंकियों से देखा हूँ और वो सेंडों मेरे साथ में देखा सेट जी अगर तुम दोनों को दिखायदेता है तो मुझे क्यों नहीं दिखायदेता, सबसे पहले तो मुझे दिखना चाहीए था, क्योंकि माई फादर के बहुत करीब था, खबराव नहीं, मैं हुना, कोई भूतूत नहीं है। साफ हमारे साथ साफ, तो मेरे कोड़ डर किस बात का? मैकर, क्या हो तुमारी आवास? क्या हो? तुमारी शेजी शेजी क। की तुमारी शेजी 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 कहा है? पादर रहे थे, क्या बोल रहे थे, पादर, फनननीस का भूत आय था, फनननीस का भूत, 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 आपके पास क्यों आएगा आपकी फादर के साथ क्या दुश्मनी थी मेरी फादर से क्या दुश्मनी हो सकती है बल्कि फादर फणांडिस तो मेरे बहुत अजीज दोस्त है वो सकता है उनको मेरी याद आ गई हो और मिलने चले आया हूँ पर आप इतना घबरा क्यों रहे हैं कमाल खर रहे हैं आप भूत को देखर कौन ने घबराएगा खैर आप मत घबराएए मैं सकाराम को यह चोड़कर जाता हूँ मुझे पिटर को पकड़ने जाना है आप रुकिया नहीं यहाँ पर मुझे मरना है तो यही पर मरना लेकिन सर आपका पिस्तुल दे दिजे ना मरूँगा तो किसी को मार के मरूँगा चोड़ूंगा नई भूत को छे मैना कड़क और आठ आना फत्ता लगाऊंगा बेट बेट वेट वेट लड़ा है । जरा देखना है इसमें गोली ओली है कि नहीं इधर नहीं उदर रूपा तुम सोचती हो कि ये फादर को मैने बाल डाला तो फिर किस ने बाला फादर को यही सोच के तो मैं परिशान हूँ लेकिन फादर की मौत से एक बाद साबित हो जाती है कि मैरी की आत्मत्या फादर की वज़े से नहीं हुई है इसके पीछे जरूर एक बहुत बड़ी साजिश है रूपा मैरी और फादर के काते लोगों को मैं जिन्दा नहीं छोड़ूँगा चांदसे मार दूँगा मैं उन्हें है यहाँ पिटर आया था यहाँ पिटर आया था एक तरफ रख अपने दंडे को घड़ी घड़ी बजाते रहता है दंडा बजा है बीना मानती नहीं तू कुछ ने रखा तेरे डंडे में मेरे आप बड़े बड़े आए डंडे लेकर आए और चले गए दंडा चोड़के नहीं तोड़के देख मुझे ज्यादा गुस्ता मत दिला मैं तो मैं अनर्थ खड़ दूंगा यहां तेरी कोई दाले कलने वाली है अब आही गया है तो एक अनर्थ हाथ। इसमय क्या है अपने हातों से पिलाएगी क्या है यह मुह से अरे मेरी गुलाबो मीरी बात सुन ना हाइ बाकि म क्या तुझे नहीं ही सुन्न को ना मेरे बगीचे में आकर अपना अाव किला देना मैं तिरी लाइब बना दुन्ęd कोई sut i Valent Good Day 113 घंटा हिलाूं है तविए है तो में तुम्हें किसके लाइव बना रहा थे मेरी वाइफ की तुमारी वाइफ दृसर फ्राइच ने थूम्हें तुमहें पराव नोच को और आठला बत्ता जो है ना, उसकी बत्ती बना को अंदर डाल। क्या? तेरी जेब में भई, तेरे को आठला चाई पीने को आएंगा काम में। तुप नतल स्क्राइब में तुझे अंटर करदूंगा मुठ चैप अंधर कर्दूंगा के थिके अंधर माुटर अंधर यहां नहीं एक यवाही डाल। देख, मैं अब पीटर को पकड़ता हूँ, बात में तुझी हिटर मारता हूँ, तब तक तु लाइन नहीं मारना, समझे, अभी आया गुलू गुलू, तुझे बिश्ची का पीटर को देखे क्या, पीटर यहा आता क्या आता या नहीं आता तेरा चेरा क्यों उतर गया रे मेरा चेरा क्यों उतर ही गा भाई मैं पीटर से नहीं डरता मैं अभी जागो उसको पकल को आता हूँ जो देखो पीटर कोई पूछता है पीटर कोई ढूंता है पीटर कौन पीटर का अरे मैंने तो तुझे भी पिटर समझ लिया ओका जिंगरात मैं पिटर को आरेश करने के बारे में सोचता हूँ ना तो हर आत्मी मुझे पिटर ही लगता है अगर तुम्हें कई पिटर का पता चले तो मुझे बता देना प्लीज हो क्या मेरी तरक्षी हो जाए है anडर के अथरे मिने तो वन से पुलि स्टेसिन से आया आला लालला का पोली स्टेशन है कहा एला ना का पुली सेशन है कहा मुझे क्या करना मुझे तो पिटर को सब्रमें आप क॥ तो पिटर अरे शख्रम एक लशा पानी ले कर आ लाँ झाल झाल कौन हो तुम ऐस्पी साब वो पीटर मैं ही हूँ जिसकी आपको तलाश है खपरा ये मत मैं आपको मारने नहीं आया सच्चाई बताने आया हूँ हम जानते हैं कि सच्चाई क्या है सच्चाई ये है कि तुम कानून से भागे वे मुझ्रिम हो सच्चाई ये है कि तुमने फादर का खून किया है ये सच्च है कि मैं कानून से भागावा मुझ्रिम हो मगर ये सरासर गलत है कि मैंने फादर का खून किया है मैंने फादर का खून नहीं किया अगर तुमने फादर का खून नहीं किया है तो तुम कानून से क्यों भाग रहे हो इसलिए कि कानून मेरी बेहन के कातिलों को नह कानों ने इतना अपाईज नहीं है कि तुम जैसे मुझ्रिमों का सारा ले लेकिन एक बात कान खोल कर सुन लो अगर तुम वाकी बेकसूर हो तो अपने आपको हमारे हवाले कर दो वरना वरना आप कुछ नहीं कर पाएंगे एसपी साब मैं आपकी इज़त सिर्फ इस ले करता हूँ क्योंकि आप फादर फर्नांडिस के भाई हैं और एक अच्छ हिंसान मैं जा रहा हूँ एसपी साब मगर जाने से पहले आपसे ये कह देना चाहता हूँ मैं उन लोगों को बरबात कर दूँगा जिन्होंने मुझसे मेरी बहन और फादर को छीना है हाँ उन्हें मार कर मैं अपने आपको आपके हवाले कर दूँगा रुक जाओ वरना गोली मार दूँगा आपके रिवाल्वर में गोलिया नहीं है रुपा रुपा दर्मादा खोलो रुपा पीटर ए रुपा इसकी कोई ज़रूद नहीं क्यों? पुलीस ने मुझे हर गुना से बरी कर दिया सच सच मनोमे तयदे मनोमे मनोमे तयदे मनोमे दूब गए मेरे मैन सजन तिरे मैनों में दूब गए मेरे मैन सजन तिरे मैनों में दूब गए मेरे मैन सजन तिरे मैनों में दूब गए में दूब गए दूब गए मेरे में दूब गए मेरे मेरे में तिरे मैनों में दूब गए मेरे मैन सजन तिरे मैनों में दूब गए मेरे में दूब गए मेरे में रहता है पन की तर जब जब तो मेरे साबत आए आए तिरे माचन सजन तिरे मैनों में सजन तिरे मैनों में दूब गए मेरे मैन सजन तिरे मैनों में दूब गए मेरे मैन सजन तिरे मैनों में दूब गए मेरे मैन सजन तिरे मैनों में हाई दिल को चेल सचन तिरी नेगों में हाँ तुपते मेरी नेल सचन तिरी नेगों में पीटर तुप? क्या बात है पीटर? पुलीस मेरे पीछे लगी हुई है पुलीस है चलो उंदर चलो पीटर ये क्या बैया सब लोग कहते है कि फादर का खुन आप ने किया नहीं फादर का खुन मैंने नहीं किया ये सब बिलकुल बखवास है लेकिन जब मुशक पता चला? मेरी फादर से कह रहे थी कि वो उनके बच्चे की मा बने वाली है क्या? मेरी के पीट में फादर का बच्चा? इसलिए मैंने फादर पर हमला किया था लेकिन वो बच गया पाद में किसी और ने उनका खुन कर दिया पर मेरी के पीट में फादर का नहीं बच्चा था क्या कह रही हो तुम? क्या कह रही हो तुम? मैं ठीक के रही हूं भीया मेरी रमेश से प्यार करती थी तुम इशने शादी का बादा करके उससे दोखा दे दिया इसका मतलब है रमेश को निगा रहे मैं उस दोख के बास को कभी नहीं छोड़ूँगा पीटर क्या कर रहे हो तुम? ठोड़ो मुझे! ठोड़ो मुझे! टोड़ो मुझे! ठोड़ो मुझे क्या बास है, बीटर? कहा है तुमारा बेटर! भुलाओं उसने! क्यों? क्या क्या है, veggie उसने? मेरी बहन की जान लिए उसने यह क्या कर रहे हो तुम? मेरा बेटा तो दो मैने से इंदुस्तान के बाहर है वो तुम्हारी बेन को कैसे मार सकता है प्यार के सपने दिखा कर अरे क्या कर रहे तुम याद अतना भानू पताप मैं तुम्हारे खांदान का अंदामो निशान मिटा दूगा अरे छड़ो मुझे भरिश हल्दार बात कर दूम्हा हल्दार याद सुल्दार पिटर, में छोड़ूगा नहीं, छोड़ूगा नहीं! तरोडर, मोद दोड़ा दोड़ूगी, तुझे रेस लेंगी, रेस्तिर पाग जो, भाग जो, पिटर, बाग जो, पिटर, बाग जो, नोसी हिटर लगांगो, कहा है पिटर? इदर, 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 इदर Excuse me, excuse me, आपने पिटर को देखा क्या? नहीं देखा नहीं देखा, खाली पुकर पिटर, बाग जो, पिटर, बाग जो, पिटर, इदर, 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 इदर जानता है तू, तेरी नीच और गिरिवी हरकत की वजए से, मेरी भेहन ने आत्मात्या कर ली आत्मात्या नहीं की, मार डाला किसीने मेरी को मेरी को मार डाला, अगर कौन, कौन मार सकता मेरी भेहन को विक्रम, तुम छुट बोल रहे हो, मैं सच बोल रहा हूँ, पीटर बैंकोक से लोटने के बाद, मैं सीधा तुमारे घर जा रहा था, मेरी से मिलने रास्ते में मैंने देखा, मेरी मेरी, मेरी, मेरी मेरी, मेरी! जब मुझे होश आया, तो मैंने अपने आपको यहां बंधा हुआ पाया तब से यहीं बंधा हूँ मैं उस हरामजादे को जिन्दा नहीं चोड़ूँगा फिकरम को जिन्दा नहीं चोड़ूँगा मैं जब है झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो व्works कि एव प्राइब एव दो कि एव दो इव दो खर शार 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 शाल झाल झाल कि अचाण खब काण Corda कुट हाँ कुट हाँ कुट हाँ कुट हाँ कुट हाँ मैली का तो मेरी वदा क्या थे तुम्हें इसने की भर सात्ति निपाने का फिर च्छुर कर चली गई अखिर मेरा कुसूर क्या था तुम जबाब क्यों नहीं देती थे मिरा कुसूर क्या था बोलो मेरी बोलो जार जूटा सही दुनिया को दिखाने आजा तू किसी और से मिलने के पहाने आजा तू किसी और से मिलने के पहाने आजा प्यार जूटा सही दुनिया को दिखाने आजा तू किसी और से मिलने के पहाने आजा तू किसी और से मिलने के पहाने आजा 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 पीटर पीटर तू मंदर जाओ और अपना पास मिल लो मैं यहां पर ध्यान रखता हूं अगर पुलीस आई तो मैं आवाज जे दूँगा हाँ मु circulating आजा पिरेकरा आजा अगरू झूलो, क्यो झालो? इप प है हागा! मैं हागा! क्यो कchlag कigon बाभा? मैं हागा बाभा? बाबा, मुझे मालूम है बाबा, आप मुझे नाराज हैं, जिन्दगी भर नाराज रहे हैं, लेकिन बाबा, मैंने जान बुछ कर, जिन्दगी में ऐसा कोई काम नहीं किया, जिसकी वज़े सापका दिल दुखे, फिर भी, फिर भी, अगर मेरी मुझे से आपका दिल दुखाओ, तो मैं आपसे माफी मांगता हूँ, बाबा, बाबा मुझे माफ कर दिजिए, पेटे, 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 मुझ घर्ण मुझ घरन कंछ कां कर दो पाल आया है झाल कर दो, कर दोmbol हो consistency और देट और देट और देटन पीटर बगोली क्यों चिलाई? क्यों मारना चाते थे उसे? वरना वरना वो मुझे मार डालता सर इसलिए के तो ने उसकी बेन का खुन किया नहीं सर, सर मेरी का खुन मैंने नहीं किया सर छूच मत बोल, सर सच बता, शायद मैं तुझे बचा लूँ वरना फासी का फंदा तुम्हारे गले में होगा, बोल! बता दो, बता दो सर सर, मैंने खुनने किया सर एक, एक रात की बात है सर यह लो पचास हजार रुपए और जा कर किसी लड़के से शादी कर लो नहीं रमेश का हमेशा के लिए भूल जाओ मुझ पे नहीं, आपने खांदान के होने वाले वारिस पे तरस खाईए सर जी मेरी कोख में आपी के खांदान का खुन है जूट बोले ही तुम जूट बोल रही हो मैं जूटने कह रही सेट जी यह बचा रमेश काई है यह लो अपने कीमत था तिर कभी अपनी शकल नहीं दिखाना दफाह हो जाए यांसे यह जाए मुझे पैसे मुझे सिर्फ रमेश जाए सेट जी अगर आपने मेरी बात नहीं मानी तो मैं दुनिया के हर अदालत का दर्वाजा खट खटा दूंगी समझे आप विक्रम यह लड़की एक नाजास बच्चे के मा बनने वाली थी समाज के डर से इसने आत्मात्ता कर ली सर में बेकसुरू सर तुम यह भि जानते हो के फादर का खून कसने किया साब साब पादर का खून किसने किया बताओ साब मैं बताताम साब मैं बताता हू महन हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ है झाल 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 रुक जाए पीटर मत मागो इसे मैं इसे नहीं चोड़ूँगा इसने मेरी बेहन की जान लिया है इसने सिर्फ मेरी कोई नहीं मारा इसने फादर का भी खूल किया है नहीं नहीं मैंने कुछ नहीं किया ये सब छूट है मैंने कुछ नहीं किया तो फिर तुम फादर का भूद देखकर उस रात भ्योश क्यों हो गए थे जिस रात मैं तुम्हारे घर आया था फादर का भूद बन कर वो तुम थी हाँ मैं अगर जीना चाते हो तो सब कुछ साफ साफ बता दो बता और न तेरी खोपड़ी उड़ा दूगा मैं मजबूर था इस पी साब मेरे पास और कोई रास्ता नहीं था हाँ को झाल रख़ू और बापी जार जार एख़ू वानु परताप, यह सब क्या हो रहा है? मुझसे गल्ती हो गए, फादर, मेरे हाथ से महरी का खून हो गया मुझे माफ कर दीजे, फादर, तुम्हारे पापको भगवान भी माथ नहीं करेगा मुझे तो तभी शक हो गया था, जब तुम पोस्माटम की बात कर रहे था फादर, माफ कर दीजे मुझे, आपकी ओ मेरे बहुत पुरा इन जान पेचान है गल्ती होगी मुझसे, माफ कर दीजे मुझे, मैं कुछ सुनना नहीं चाहता, जभी जवना से, जाओ मेरे नाचाते हुए भी, मुझसे यह हादसा हो गया, स्पी साब रमेश, तुमारी वज़ा से मेरा बेटा मर गया, जान से मार डालूगा तुम्हे भी तु मुझसे संभा लो वजवा Pıttt! 'To ت'मेश! तु किष नयोगा बमेश! चल मेरेशद! मेरी... ...Meri... मेरा! इntिसाट कर ये, वेचान! बमेश! लाओ छूलो भाज जुछ ए ऐा प्लाओ जिए वाज़ानों नहाल जुछ है अमस्के बाज बालो ए जुछ है तालो ए टूड़ालो घो एंगलो उहालो ए तुछ है कि लाज़ारां गुछ है उपर वाले की आदारत ने इसे सजा दे दी चलो झाले की आदारत ने दी